किछन के लिए एक बहुत ही यूसफुल प्रोड़क्ट जो की है हैंड ब्लेंडर और यह हैंड ब्लेंडर चॉपर और विस्क के साथ में आता है तो इसकी यूटिलिटी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है आज जो प्रोड़क्ट में आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है अगैरो ब्रैंड का हैंड ब्लेंडर प्लस चॉपर इसका मॉडल है ग्रैंड और यह थाउजन वाट की मोटर के साथ में आता है और हमें देता है दो साल की वारंटी इस प्रोड़क्ट के साथ हमें डिफरेंड अटैच्मेंट मिलते हैं जिसकी हल्प से हम काफी सारे काम कर सकते हैं तो सबसे पहले है हमारा चॉपर बाउल जिसकी कैपसिटी 600 ml है नेक्स है ब्लेंडिंग जार जो 900 ml का है अच्छी कैपसिटी है इसकी भी और यह है मोटर सारा हैं ब्लेंडर अटैज्ट है साथ हमें एक विस्क मिलता है और विस्क का इस तरह का एक अटैच्मेंट है जो कि मोटर के साथ अटैच्म कर सकते हैं तो इस तरह से एक ही मोटर के साथ यह सारे अटैच्मेंट हमारे काम करते हैं ब्लेंडिंग जार और चॉपर दोनों ही BPA free है, साथ ही जो whisk है वो stainless steel का है मोटर काफी heavy है और इसके top में आप यहाँ पर देख सकते है speed controller दिया हुआ है जिससे आप speed को minimum to maximum adjust कर सकते हैं साथ ही यह दो button आप देख रहे हैं इसी से motor on होती है यहाँ पर एक turbo function है और एक variable speed के लिए इसकी body stainless steel की बनी हुई है, साथ ही यहाँ से detach हो जाता है, जिसके वज़े से आप different attachment motor के साथ adjust कर सकते हैं hand blender की जो blade है वो stainless steel की हैं और काफी sharp है, साथ ही आप यहाँ पर यह जो जाली देख रहे हैंगे anti splash guard है, यानि कि जब यह blade घूमेंगी तो इससे कोई भी छीटे वगेरा नहीं आएंगे chopper की blade भी stainless steel की बनी हुई है तो यह इस तरह से अलग हो जाती है इस तरह से clean करना easy रहता है नीजे ज़से एक point है, उसके उपर attach कर सकते हैं आप इसको, और base anti skirt है तो इससे काफी अच्छा रहता है काम करते हुए तो यह देखे, इस तरह से बस blade को आपको इसके अंदर लगाना है और इसको घुमाना नहीं है, जिसमें जो grooves वनी हुई है उसके साथ ही lid को इस तरह से cover करना है lid के उपर आप यह point देख रहे हैं same point white color का हर attachment में आपको मिलेगा और इस तरह का एक shock kit type का मिलेगा आपको motor के ऊपर बस इसी के साथ ही attach हो जाता है इसमें घुमाना नहीं होता, जिसमें फिक्स हो जाता है इसके साथ जैसे आप इसको नीचे प्रेस करेंगे तो इसी तरह सारे attachment को आप motor के साथ attach कर सकते हैं और अपनी chopping, whisking और blending का काम कर सकते हैं विस्ट बहुत अच्छे से motor के साथ attach हो जाता है और powerful motor होने की वज़े से आप बहुत असान तरीकी से cream को whip कर सकते हैं blending jar में इस तरह से measuring scale बना हुआ है तो आप इस तरह से ingredient को इससे measure कर सकते हैं इस तरह से overall ये सारे attachment मिलकर इस hand blender को बहुत ही utility वाला बना देते हैं क्योंकि kitchen में जितने भी काम होते हैं सारे आप इस hand blender chopper और whisky help से कर सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि किस तरह से ये सारे attachment काम करते हैं तो सबसे पहले हम blender का use करके एक अच्छी सी lassi बना लेते हैं तो जस्ट आपको attachment को motor के साथ इस तरह से push करना है और ये attach हो जाता है तो इस तरह से ये ready है हमारी motor इसके बाद हम blending jar में लेंगे दही तो हम चांच बना रहे हैं तो दही मैं यहाँ पर just two spoon ले रही हूँ इसमें हम add करेंगे fresh mint साथी flavor के लिए इसमें हम add करेंगे जल जीरा powder काला नमक और इन सारी चीजों को एक बार ऐसे ही हम churn कर लेंगे पानी हम इसके बाद add करेंगे तो जो भी अगर आपके मोटी चीज़े हैं जैसे जीरा इसमें add करते हैं हम लोग या कोई मसाले हैं उनको आप पहले बिना पानी add के इस तरह से blend कर लेंगे तो सारी चीज़े एक सार हो जाती है उसके बाद इसमें लगभग मैंने 600 ml पानी add किया है और थोड़ी से space उपर ज़रूर आप रखे आज़र वाइस बाहर निकलने के chances रहते हैं क्योंकि इस तरह से जब यह rotate होता है तो इसको rotate होने के लिए space चाहिए और यह आप देख सकते हैं इसकी power मैंने अभी यह medium speed में ही किया है और काफी अच्छे से within minute हमारी यह charge बनकर ready है तो बस इस attachment को इस तरह से आसानी से अप निकाल सकते हैं और clean करना भी बहुत ही easy है अब हम charge को serve कर लेते हैं उपर से थोड़ा सा जीरा powder हम इसमें डाल देंगे और यह हमारी yummy सी charge बनकर ready है तो देखा आपने right appliance अगर आपके पास है तो कोई भी काम kitchen में करना मुश्किल नहीं होता है next हम बनाएंगे एक milkshake तो milkshake मैं strawberry crush के साथ में बना रही हूँ तो यहाँ पर मैंने 500 ml milk लिया है और उसमें हम 2 spoon डाल देंगे strawberry crush यहाँ पर मैं milkshake crush और milk के साथ में बना रही हूँ तो यहाँ पर हमें जस इसको mix ही करना है तो उसके लिए यहाँ पर मैं whisk का use कर रही हूँ इससे यह सारी चीज़ें mix भी हो जाएंगे और milk हमारा फ्रॉदी हो जाएगा तो बस यह देखे attachment लगा दिया है मैंने और बस दो मिट में यह हमारा milk shake बनकर ready हो जाएगा काफी फ्रॉदी हो जाता है milk और बच्चों को इस तरह से milk काफी ज़दा पसंद आता है अगर आप fresh fruit के साथ में बना रहे हैं तो आप whisk attachment की जगह blending attachment का use करें उससे fruit आपका crush भी हो जाएगा और जो shake बनेगा उसका texture भी काफी smooth रहेगा तो यहाँ पर यह सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से whisk हो गई है milk frothy हो गया है तो यह हमारा strawberry milk shape बनकर ready है enjoy करने के लिए आप इसमें ice भी add कर सकते हैं next हम chopper चेक कर लेते हैं chopper को मैंने अच्छे से wash कर लिया इसकी blade इसके साथ लगा दी है और अब इसमें हम chili, tomato और onion को एक साथ ही chop करेंगे क्योंकि रोजाना की cooking में हमारी एक tomato, एक onion इसी तरह से चीज़ें use होती है कम quantity में तो उसके लिए chopper एक्दम best है तो यहाँ पर just roughly मैंने इनको chop कर लिया है मूटा मूटा ही रखा है इनको और इस तरह से इनको हमने डाल दिया है chopper में तो chopper की blade हमने लगा के रखी है उपर से यह जो lid है इसको इस तरह से हम इसके साथ fix कर देंगे तो यहाँ पर इसको rotate नहीं करना जो इसकी shape है उसी तरह से इसको अंदर करना है और इसके बाद इसके उपर attach कर देंगे अपनी motor motor attach होने के बाद just plug on कीजिए और उपर से हमने button प्रेस करना है तो मैं यहाँ पर turbo button on कर रही हूँ और आप देखिए within minute यह सारी चीज़ें आपकी equally chop हो जाएंगी इसमें tomato था तो आपको थोड़ा सा इसमें रस दिख रहा है अगर आप onion को अलग से करेंगे तो बहुत ही dry chopping होती है और काफी fine तो बस इस तरह से यह देखिए chopping भी हमारी done हो गई है और काफी अच्छे result है इसके काफी sharp है इसका blade तो देखा आपने कितना convenient हो जाता है इस तरह से kitchen में काम करना अगर हमारे पस कोई right appliance है hand blender एक ऐसा appliance है जिससे kitchen के काम मिंटो में तो हो ही जाते है साथ ही इसको use करना काफी convenient रहता है इसमें बहुत ज़्यादा आपको ताम जहाम करने की जूरत नहीं है simple सा appliance है और इससे आप बहुत सारे काम ने कर सकती है तो मुझे तो इस product के साथ काम करके बहुत मज़ा आया क्योंकि इसकी powerful motor से काम बहुत ही easy हो रहे थे आपको ये product review कैसा लगा मेरे साथ feedback जरूर शेयर कीजिएगा product related जो भी information है साथी link मैंने description box में दिया हुआ है तो आप वहां से check कर सकते हैं उमीद करती हूँ आपके लिए video helpful रहा हो आपको पसंद आया हो मैं मिलती हूँ आप से कसी और नई interesting video के साथ तब तक के लिए bye thank you, thanks for watching have a nice day